उन भक्तों की थोड़ी सी तसल्ली देने के लिए रामानुज ने ये कल्पनाएं प्रस्तुत की। वो कहते हैं कि देखो, जब मोक्ष मिलना शुरू होता है ना, इनके यहाँ प्रोसेस में होता है मोक्ष, शंकर के एक झटके में मिलता है, इनके यहाँ प्रोसेस में होता है मोक्ष। जब व्यक्ति मर जाता है और मोक्ष के लायक काम कर चुका है, भक्ति कर चुका है, तो वह बढ़ना शुरू करता है वैकुंठ लोक की ओर। वैकुंठ लोक का एक नाम और है गोलोक। गो समझ रहे हैं ना, काऊ से दोस्ती ना काऊ से बैर, गोलोक। वैकुंठ लोक में जैसी एंट्री हो जाती है ना, ये समझ लीजिए उसका मेन गेट है। यहां दरबान खड़े हैं, भगवान जी का इलाका है। जिसको एंट्री मिल गई, I card Y card check होता है, पासपोर्ट वीजा देखते हैं कि इसकी यहाँ एंट्री की वैधता है या नहीं। जैसे ही एंट्री हुई और इस लोक में घुस गए तो सालोक की मुक्ति शुरू हो गई। यानी मैं उसी लोक का निवासी हो गया जिस लोक में ब्रह्म रहते हैं। यह है सालोक्य मुक्ति। समझ में आ रहा? लेकिन ये वो दर्शक है जिसने सबसे सस्ती टिकट ली हुई है, सबसे दूर बैठा है, उसे बस ये पता है कि मंच पे परफॉर्म करने वाले व्यक्ति का नाम अमिताभ बच्चन है, लेकिन वो पहचान नहीं पा रहा। सिर्फ कोई ये कह रहा है वो देखो वो देखो, एक लंबा सा दिख रहा है ना, हाँ वही वही अमिताभ है। थोड़ी देर में वो कह रहे अरे सॉरी गलती हो गई थी, वो तो खाली लंबा था, अमिताभ तो अब आया है। इस तरह से देख रहे हो, उसको भरोसा नहीं जमता कुछ भी। ये एहसास है कि मैं उसी लोक में हूं, लेकिन उस लोक में कुछ सीधा मिलने का सुख नहीं है। तो जिनकी भक्ति भावना और गहरी होती है वो थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं, उनको एक और गेट से एंट्री मिलती है और अंदर से ले जाओ, ये होती है सामीप्य मुक्ति। वो व्यक्ति क्या है, ईश्वर के पड़ोस में बैठा है, बैठ मेरे पास तुझे देखता रहूं, इस वाले भाव से कि ईश्वर के पास कोई बैठा है और उसको बड़ा सुख मिल रहा है कि ईश्वर मेरे पास है, बड़ा आनंदित है। लेकिन एक शीशे का दरवाजा लगा हुआ है, आप क्रॉस नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, थोड़ी दूरी रहेगी, समीपता रहेगी। देखो अब इसको बेचैनी हो रही है कि काश मैं ईश्वर से और कनेक्ट हो पाता, मैं ईश्वर से मिलके एक हो जाता। किसी ने कहा एक हो जाना है, नहीं नहीं एक नहीं, मतलब एक नहीं, वो तो शंकर वाला है, एक नहीं होना है, भिन्नता बनाए रखनी है ताकि आनंद भी तो मिले। इसका तोड़ निकाला है रामानुज ने सायुज्य मुक्ति। सायुज्य मुक्ति क्या है? तो कल्पना करते हैं कि हम दो चीजें बना लेते हैं, ठीक है, ये रोबोटिक्स लग रहा होगा आपको ना, मैंने जानबूझ के बनाया है इसको ऐसा, और ज्यादा अच्छा बन गया है। ये मनुष्य है, ये ईश्वर है। तो कल्पना कीजिए कि ईश्वर और मनुष्य एक ही स्थान पर हैं। मनुष्य भक्त है, भक्ति बड़ी खतरनाक भक्ति करके आया है और वो चाहता है कि मुझे आनंद ज्यादा चरम रूप में मिल जाए, इसे दांत ज्यादा निकल गए हैं, जबकि ईश्वर को ज्यादा खुश दिखना चाहिए। हाँ अब ठीक है, <laughs> थोड़ा ज्यादा अजीब सा हो गया। तो अगर मैं भारतेंदु होता बोलता कि ईश्वर में दम ही नहीं है, ठीक बन ही नहीं रहा, जबकि दिक्कत कहाँ है, बनाने वाले में है ना। भारतेंदु कह रहे मैंने खड़ी बोली में कई कविता लिखी खड़ी बोली में, पर कविता अच्छी बन नहीं पाई। इससे सिद्ध होता है कि खड़ी बोली अच्छी भाषा नहीं है। <laughs> हम कह रहे हैं सिद्ध तो कुछ और भी हो रहा है इससे भाई, जो असली निष्कर्ष निकल रहा है वो निकालो ना इससे। तो अब ये इतना खुश है, समीप आ गया है, यहां से भागता भागता आया है, पहले यहां रोक दिया था, फिर यहां आ गया है, अब ये समीप है। इसका कह रहा है कि थोड़ा और, थोड़ा और कुछ देखो, मतलब मैं खत्म नहीं होना चाहता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं आनंद थोड़ा और मिल जाए मुझे। तो सायुज्य मुक्ति का बेसिक मतलब क्या है कि ईश्वर के पास ना तीन सॉकेट लगे हुए हैं, प्लग। एक को बोलते हैं आनंद, एक को बोलते हैं शक्ति, और एक को बोलते हैं ज्ञान। शक्ति, ज्ञान और आनंद। जो परमात्मा है ना, उसके पास अनंत शक्ति, अनंत ज्ञान, अनंत आनंद होता है। सायुज्य मुक्ति का मतलब है इसके पास एक ही प्लग, मतलब तार है इसके पास, तो इसकी तार आनंद वाले सॉकेट में जाके भिड़ गई है और बाकी दोनों में नहीं भिड़ी है। नहीं बुझा रहा है प्रतिभा जी, बुझा रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब यह हुआ कि ईश्वर को जो आनंद हासिल होता है, चरम आनंद, परम आनंद, वही परम आनंद अब भक्त को भी मिलने लग गया है। लेकिन ईश्वर इसके बाद भी इससे महान है, क्योंकि ईश्वर के पास अनंत शक्ति और अनंत ज्ञान है जो इस भक्त के पास नहीं है। सायुज्य मुक्ति का मतलब ईश्वर से ऐसा नैकट्य कि आनंद वही मिलने लगे जो ईश्वर को मिलता है, किंतु शक्ति और ज्ञान में ईश्वर हमसे ऊंचा रहे और इसमें हमारा पृथक अस्तित्व भी बचा रहता है। आनंद ईश्वर वाला मिल रहा है, बाकी हम, हम तो हैं ही अपने आप में। और इससे अगली स्थिति है सारूप्य मुक्ति। ये सारूप्य मुक्ति शंकराचार्य ने मानी थी, ये वो वाली है। और शंकर के अनुसार इसका मतलब है जीव और ब्रह्म में सारे के सारे भेदों का पूरी तरह से खत्म हो जाना। कैसे खत्म होता है? जैसे कबीर ने कहा है, जल में कुंभ, कुंभ में जल है, बाहर भीतर पानी, फूटा कुंभ जल जल ही समाना, यह तत्व कहे ज्ञानी। ये बात ध्यान है ना। समुद्र में एक घड़ा है, बंद घड़ा है, और घड़े में समुद्र वाला ही पानी है या कोई पानी है।
जब तक घड़ा बंद है, बाहर और भीतर के पानी का संपर्क नहीं, तब तक वो पानी इठरा सकता है कि मैं खास हूं। जैसे ही घड़ा टूटा, घड़ा कौन है? शरीर है। जैसी मटकी फूटी, अंदर का पानी बाहर का पानी मिल गया, और उसके पांच मिनट के बाद अगर आप चाहें कि आप उस अंदर के पानी को फिर से इकट्ठा कर लेंगे, ये नामुमकिन है। ये सारूप्य मुक्ति है जिसमें भिन्नता का स्कोप ही खत्म हो जाता है, अभिन्नत्व पैदा होता है। अगर कोई आपसे पूछे या कहीं आपके प्रश्न में आ जाए या कहीं आपको उत्तर मेंशन करना हो सायुज्य मुक्ति, तो कर लेंगे। भाव समझ में आ गया आपको इसका? ठीक है, ये सायुज्य मुक्ति है। और सारे के सारे वैष्णव वेदांतियों ने सायुज्य मुक्ति की धारणा को ही स्वीकार किया है, सभी ने, पांचों ने। रामानुज के बारे में इतना जानना काफी है हमारे लिए, बस भक्ति का रास्ता खुला है, ये ध्यान रखिए। रामानुज थोड़े से मर्यादित व्यक्ति।